नमस्कार, इस चैनल में आप सभी व्यूअर्स को बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि इस टाइप को क्वेश्चंस को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर हम इसको कॉलम में सॉल्व करेंगे। फर्स्ट कॉलम में यहाँ पर देखिए 26, 54 एंड 44 है, तो इन तीनों नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या बनेगा। देखिए पहले 54 को हम 3 से डिवाइड करेंगे, 54 divided by 3 is equal to 18 हो जाएगा। अभी देखिए ये 18 के साथ हम अगर ऊपर में जो 26 है इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पर 44 हो जाएगा नीचे का नंबर, ठीक है। सेकंड कॉलम में भी सेम हो जाएगा। देखिए यहाँ पर 12 को 3 से डिवाइड करना है तो 4 हो जाएगा। इसके साथ अगर ऊपर में जो 7 है इसको जोड़ेंगे तो 11 हो जाएगा नीचे का नंबर। थर्ड कॉलम में भी सेम हो जाएगा। तो अभी आंसर क्या आएगा, देखिए यहाँ पर क्या करना है, क्वेश्चन मार्क को 3 से डिवाइड करना है करके यहाँ पर इसके साथ 9 को जोड़ना है ऊपर में, तो यहाँ पर 16 आना चाहिए, ठीक है, समझ में आ रहा है। Then question mark divided by 3 is equal to 16 minus 9, मतलब यहाँ पर हो जाएगा 7, ठीक है। तो question mark is equal to 7 multiplied by 3 is equal to 21 हो जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह 21 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 243 के साथ 9 का जो रिलेशन होगा, 72 के साथ 6 का सेम रिलेशन होगा एंड क्वेश्चन मार्क की जगह जो नंबर आएगा उसके साथ 12 का भी वही रिलेशन होगा। देखिए यहाँ पर क्या करना है, पहले यहाँ पर लास्ट में जो 9 है ये 9 का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, 81 हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर वही 9 को हम यहाँ पर 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, 3 हो जाएगा। देखिए 81 के साथ हम अगर ये 3 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 243 हो जाएगा पहला नंबर, ठीक है, समझ में आ रहा है। यहाँ पर 72 के साथ 6 का भी सेम रिलेशन होगा, पहले 6 स्क्वायर करेंगे तो 36 हो जाएगा, उसके बाद 6 को 3 से डिवाइड करेंगे तो 2 हो जाएगा। अभी देखिए 36 मल्टीप्लाइड बाई 2 करेंगे तो 72 हो जाएगा पहला नंबर, ठीक है। तो अभी आंसर क्या आएगा, देखिए यहाँ पर 12 का स्क्वायर करना है तो 144 हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद 12 को 3 से डिवाइड करना है तो 4 हो जाएगा। इन दोनों को अभी अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 576। तो क्वेश्चन मार्क की जगह 576 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पर तीन फिगर है, लास्ट फिगर के बॉटम में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम फर्स्ट फिगर को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट फिगर में ऊपर में देखिए 62 10 है एंड नीचे 9 है, तो इन तीनों नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या बनेगा, पहले ऊपर में 62 का दोनों डिजिट को आपस में जोड़ेंगे, 6 प्लस 2 is equal to कितना होगा, 8 हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर टेन है, ऊपर में ये टेन का दोनों डिजिट को जोड़ेंगे आपस में, one plus zero is equal to देखिए वन हो जाएगा। देखिए अभी एट के साथ ये वन को जोड़ेंगे तो यहाँ पर नाइन हो जाएगा नीचे का नंबर। समझ में आ रहा है? मतलब यहाँ पर ऊपर में जो नंबर्स है उन नंबर्स का डिजिट्स का सम निकालेंगे तो यहाँ पर नीचे का नंबर मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर सेकंड फिगर में भी सेम हो जाएगा। क्या करना है, eight plus nine plus one plus three कर देना है। तो मतलब देखिए यहाँ पर seventeen plus one, eighteen plus three, twenty one हो जाएगा नीचे का नंबर। ठीक है, तो अभी आंसर क्या आएगा, देखिए यहाँ पर 54 का दोनों डिजिट को जोड़ देना है, तो यहाँ पर 5 प्लस फोर उसके साथ ही प्लस 22 का दोनों डिजिट को जोड़ के इसके साथ जोड़ देना है, मतलब 2 प्लस टू। ठीक है, तो मतलब देखिए 9 प्लस टू, इलेवन प्लस टू, थर्टीन हो जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पर थर्टीन हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए एक सर्टेन कोड लैंग्वेज में पैंट इज ब्राउन का कोड है two three one, his brown shirt का कोड है three zero seven, shirt and pant का कोड है सेवन एट वन। तो यहाँ पर इज का कोड पूछा गया है। सबसे पहले देखेंगे इज कहाँ पर है। देखिए फर्स्ट सेंटेंस में इज है, यहाँ पर इसको अंडरलाइन करेंगे। तो देखिए पहले इसके आगे पैंट है तो ये पैंट का कोड को ढूंढेंगे, पैंट को हम सर्कल करके मार्क करेंगे। पैंट और कहाँ पर है, देखिए लास्ट सेंटेंस में पैंट है, तो मतलब फर्स्ट एंड लास्ट ये दोनों सेंटेंस का कोड में एक कॉमन नंबर होगा, वही हो जाएगा पैंट का कोड। तो पैंट का कोड देखिए यहाँ पर वन है, यहाँ पर भी वन है, तो पैंट का कोड हो जाएगा वन। ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद इस साइड पे ब्राउन का कोड को ढूंढेंगे। देखिए ब्राउन को हम ऐसे ट्रायंगल करके मार्क करेंगे। ब्राउन देखिए फर्स्ट सेंटेंस पे है एंड सेकंड सेंटेंस में है, तो ये दोनों सेंटेंस का कोड में एक कॉमन नंबर होगा, वही हो जाएगा ब्राउन का कोड। ठीक है, तो मतलब देखिए यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर भी देखिए सॉरी यहाँ पर भी देखिए थ्री है, तो ब्राउन का कोड हो जाएगा थ्री। यहाँ पर इज बचा हुआ है एंड कोड में टू बचा हुआ है, तो मतलब इज का कोड हो जाएगा क्या, टू। ठीक है, तो मतलब टू हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर दो डाइस है, यहाँ पर x के ऑपोजिट में कौन सा लेटर आएगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को एक सेकंड के अंदर कैसे सॉल्व करना है, देखिए ये दोनों डाइस को अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर देखिए यू है, यहाँ पर भी यू है, मतलब ये दोनों डाइस के अंदर यू कॉमन है एंड यहाँ पर एस भी है, यहाँ पर एस भी है, तो ये दोनों डाइस के अंदर एस भी कॉमन है, मतलब फर्स्ट डाइस के अंदर यू एस है, सेकेंड डाइस के अंदर भी देखिए यू एस है। जब भी दो लेटर्स एक साथ दो डाइस के अंदर कॉमन रहेगा तब रिमेनिंग जो लेटर्स रहेगा मतलब एक्स एंड टी ये एक दूसरे के ऑपोजिट में हो जाएगा, मतलब एक्स के ऑपोजिट में होगा टी एंड टी के ऑपोजिट में हो जाएगा एक्स। तो यहाँ पर एक्स के ऑपोजिट का लेटर पूछा गया है तो एक्स के ऑपोजिट में टी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं।
देखिए यहाँ पर एक नंबर सीरीज है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर डिफरेंस को देखना है। देखिए सबसे पहले फाइव है, उसके बाद फिर से फाइव, मतलब यहाँ पर जीरो इंक्रीज और डिक्रीज हुआ है, तो यहाँ पर हम इसको प्लस जीरो लिखेंगे। उसके बाद फाइव से इलेवन, देखिए यहाँ पर प्लस सिक्स इंक्रीज हुआ है, इलेवन से थर्टी फाइव देखिए प्लस ट्वेंटी फोर इंक्रीज हुआ है, थर्टी फाइव से नाइन्टी फाइव मतलब प्लस सिक्सटी इंक्रीज हुआ है, एंड नाइन्टी फाइव से टू हंड्रेड एंड फिफ्टीन देखिए यहाँ पर प्लस वन ट्वेंटी इंक्रीज हुआ है। तो अभी कितना इंक्रीज होगा, देखिए ये जो नंबर इंक्रीज हो रहा है इसके अंदर भी एक रिलेशन है, जीरो से सिक्स मतलब यहाँ पर प्लस सिक्स, सिक्स से ट्वेंटी फोर मतलब प्लस एटीन इंक्रीज हुआ है। उसके बाद ट्वेंटी फोर से सिक्सटी देखिए यहाँ पर प्लस थर्टी सिक्स इंक्रीज हुआ है, एंड then sixty से वन ट्वेंटी मतलब प्लस सिक्सटी इंक्रीज हुआ है। तो अभी यहाँ पर कितना इंक्रीज होगा, देखिए फिर से जो नंबर इंक्रीज हो रहा है इसके अंदर भी एक रिलेशन है, सिक्स से एटीन मतलब प्लस ट्वेल्व, एटीन से थर्टी सिक्स मतलब प्लस एटीन, थर्टी सिक्स से सिक्सटी मतलब प्लस ट्वेंटी फोर इंक्रीज हो रहा है। तो देखिए ट्वेल्व से एटीन मतलब प्लस सिक्स, एटीन से ट्वेंटी फोर यहाँ पर भी प्लस सिक्स इंक्रीज हुआ है। तो अभी फिर से प्लस सिक्स इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पर प्लस थर्टी इंक्रीज होगा, तो सिक्सटी प्लस अभी थर्टी इंक्रीज होगा, तो मतलब यहाँ पर प्लस नाइन्टी इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ पर 120 के साथ ये 90 को जोड़ेंगे तो यहाँ पर कितना इंक्रीज होगा, 120 प्लस 90 मतलब प्लस 210 इंक्रीज होगा। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो क्वेश्चन मार्क की जगह अभी आंसर क्या आएगा, 215 के साथ ये 210 को जोड़ देना है, 210 को अगर जोड़ेंगे तो 425 हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। थोड़ा सा वक्त चाहिए ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, लेकिन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम थ्री से शुरू करेंगे। देखिए ये जो थ्री है, थ्री के साथ अगर प्लस टू करेंगे तो फाइव हो जाएगा। तो देखिए फाइव कहाँ पर है, दो स्टेप जंप करके यहाँ पर फाइव है। ये फाइव के साथ अभी प्लस थ्री करेंगे तो कितना होगा, एट हो जाएगा। देखिए दो स्टेप जंप करके यहाँ पर एट है। ठीक है, उसके बाद एट के साथ अभी प्लस फोर ऐड करेंगे तो कितना होगा, ट्वेल्व हो जाएगा, इज इक्वल टू ट्वेल्व लिखेंगे। तो ट्वेल्व कहाँ पर है, दो स्टेप जंप करके देखिए ट्वेल्व यहाँ पर है। तो उसके बाद ट्वेल्व के साथ अभी प्लस फाइव करना है तो कितना होगा, सेवनटीन हो जाएगा। सेवनटीन कहाँ पर है, देखिए यहाँ पर दो स्टेप जंप करके यहाँ पर सेवनटीन है। तो अभी सेवनटीन के साथ प्लस के सिक्स हो जाएगा, फाइव के बाद सिक्स होगा तो मतलब यहाँ पर सेवनटीन प्लस सिक्स ट्वेंटी थ्री होना चाहिए। ट्वेंटी थ्री कहाँ पर है, देखिए यहाँ पर दो स्टेप जंप करके यहाँ पर ट्वेंटी थ्री है। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अभी ट्वेंटी थ्री के साथ कितना ऐड होगा, यहाँ पर सिक्स ऐड हुआ है तो मतलब अभी सेवन ऐड हो जाएगा। तो क्या होगा, यहाँ पर थर्टी हो जाएगा। थर्टी कहाँ पर होगा, दो स्टेप जंप करके यहाँ पर एक दो, मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह थर्टी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं।
इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक नंबर सीरीज है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। देखिए सबसे पहले टू है, उसके बाद सिक्स है। देखिए टू मल्टीप्लाइड बाय अगर थ्री करेंगे तो सिक्स हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। देन सिक्स के साथ हम अगर प्लस थ्री ऐड करेंगे तो यहाँ पर नाइन हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। उसके बाद नाइन के साथ अगर फिर से मल्टीप्लाइड बाय थ्री करेंगे तो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा next number. Then twenty seven plus three is equal to thirty होगा नेक्स्ट नंबर, ठीक है। देन यहाँ पर अभी क्या होगा, थर्टी मल्टीप्लाइड बाई थ्री करना है तो नाइन्टी हो जाएगा next number. Then question mark की जगह क्या होगा, नाइन्टी प्लस थ्री हो जाएगा। देखिए यहाँ पर एक बार मल्टीप्लाइड बाई थ्री, देन यहाँ पर plus three, multiplied by three plus three, multiplied by three अभी प्लस थ्री होगा तो मतलब नाइन्टी थ्री हो जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए एक सर्टेन कोड लैंग्वेज में अगर पेन का कोड नाइन है, पेपर का कोड ट्वेंटी फाइव है, तो चैप्टर का कोड पूछा गया है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, देखिए पेन के अंदर यहाँ पर थ्री नंबर ऑफ अल्फाबेट्स है तो थ्री का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, नाइन हो जाएगा पेन का कोड, ठीक है। पेपर के अंदर देखिए फाइव नंबर ऑफ अल्फाबेट्स है तो यहाँ पर फाइव का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा पेपर का कोड। देन यहाँ पर चैप्टर के अंदर कितना नंबर ऑफ अल्फाबेट्स है, देखिए काउंट करेंगे one two three four five six seven, तो सेवन का स्क्वायर करना है तो फोर्टी नाइन हो जाएगा चैप्टर का कोड, ठीक है। समझ में आ गया। तो इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को अगर अच्छा, अगर वीडियो को अच्छा लगा है तो अगर वीडियो को अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इस टाइप का और भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतने ही, फिर मिलेंगे, बाय।